Jharkhand एक ऐसा राज्य है जहाँ पर ज़्यादातर देखा गया कि एक बार भी पाँच साल की मुख्यमंत्री भूमिका में नहीं रहा है कोई भी मुख्यमंत्री, लेकिन इस बार भाजपा के मुख्यमंत्री पाँच साल रहे। इसी को लेकर अब इतने बड़े चुनाव की प्रतिक्रियाएँ सामने आई हैं, क्योंकि जिस तरीके से इतना बड़ा समय अब लग रहा है, जिस तरीके से चुनाव इतने तीस तारीख को शुरू होने, उसको लेकर काफ़ी लंबा टाइम यहाँ पर रखा गया है। नमस्कार, मैं हूँ हर्ष शर्मा और आप देख रहे हैं S P N nine news. जिस तरीके से झारखंड का मुद्दा इतना स्ट्रांग हो गया है, क्या भारतीय जनता पार्टी राजनीतिक मुद्दे उठाकर सामने आएगी या फिर जो राष्ट्रीय मुद्दे हैं इन्हीं पर बात करते हुए कहीं ना कहीं विपक्ष को मौका देगी जीतने का। आज इसी के साथ हमारे साथ जुड़ रहे हैं अमन जी। क्या कहते हैं अमन जी कि इतने ज़्यादा टाइम क्यों दिया गया है झारखंड के इस इक्यासी सीट वाले जो राज्य है इसको इक्यासी सीट?
जी। जी, बिल्कुल और आ, आपने बिल्कुल ज़िक्र सही किया शुरू में कि पाँच साल पहली बार ऐसा हुआ झारखंड में पूरी सरकार रही है और रघुवर दास जो सीएम है, बीजेपी के सीएम है, वहाँ से बिल्कुल उनको क्रेडिट जाना चाहिए कि उन्होंने सरकार को चलाया और हालाँकि पूरे पूरा बहुमत नहीं था बीजेपी के पास, सैंतीस सीटें थी इक्यासी में से और पाँच सीटों का उनको समर्थन मिला। तो ये बिल्कुल जाहिर बात है कि पाँच साल उन्होंने फिर भी चलाया, लेकिन इस बार स्थिति थोड़ी सी अलहदा नजर आ रही है क्योंकि कई सारे मुद्दों पर कहीं ना कहीं घिरी हुई है बीजेपी खुद भी, क्योंकि आपने बिल्कुल सही जिक्र किया कि जिस तरह से हम अगर देखें राष्ट्रीय मुद्दों की बात करेंगे या लोकल मुद्दों की बात करेंगे, क्योंकि जिस तरह से महाराष्ट्र और हरियाणा में हमने देखने को मिला कि लगातार बीजेपी ने जो मुद्दे थे वो और राष्ट्रीय मुद्दों को उठाकर रखा कि भाई हमने धारा तीन सौ सत्तर ऐसा कर दिया, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, लेकिन जो लोकल के मुद्दे थे, जो ज़मीनी मुद्दे थे, उस पर कोई बात करने को तैयार नहीं हुआ और इसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ा। वहीं अगर जो कांग्रेस की रणनीति देखें, राहुल गांधी की रणनीति देखें, तो उन्होंने लगातार ज़मीनी मुद्दों पर बात की, उन्होंने रोजगार की बात की, उन्होंने विकास की बात की, उन्होंने जो घटती जैसे जीडीपी उसकी बात की और इस तरह के मुद्दे जो खासकर लोगों को प्रभावित करते हैं, महंगाई की बात उन्होंने की, इन सब मुद्दों पर उन्होंने बात करें, कहीं ना कहीं लोगों का ध्यान अपनी तरफ खींचने की कोशिश की। उसका फायदा ये हुआ कि जहां बीजेपी पूरी तरह से हरियाणा में बहुमत में थी, यानी कि सैंतालीस सीटें उनके पास थी, घटकर चालीस रह गई। महाराष्ट्र की बात करें तो वहां पर एक सौ बाईस थी, एक सौ पाँच रह गई। तो ये मुद्दे हैं जो जिन्होंने बीजेपी को लगातार परेशान किया है, क्योंकि जिस तरह के बड़े मुद्दों को लोग समझ नहीं पाए, क्योंकि जो लोकल के मुद्दे होते हैं उस पर लोग बात करना चाहते हैं कि भाई हमारे यहाँ जो प्रॉब्लम है आप उसके ऊपर बात करिए। तो ये एक बड़ा अलग तरह का मामला हो जाएगा, क्योंकि जब झारखंड में इलेक्शन है तो क्या वहाँ पर जो शिक्षा है, जो कृषि है और खासकर जो रोजगार है, स्वास्थ्य है, इस ज़मीनी मुद्दे जो इनको लेकर बात कोई करेगा या सिर्फ राष्ट्रीय मुद्दे उठाएंगे, क्योंकि लोकल मुद्दे और राष्ट्रीय मुद्दों में बड़ा अंतर हो जाता है, क्योंकि बड़े इलेक्शन में यानी कि लोकसभा चुनाव में आप वो मुद्दे रख सकते हैं, लेकिन जब राज्य स्तर की बात आती है तो जाहिर बात है आपको राज्य स्तरीय मुद्दे रखने पड़ेंगे।
लेकिन बिल्कुल अमन जी, आपने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि राष्ट्रीय मुद्दे लगातार लेके चलती रहती है।
जी।
पाकिस्तान, हिंदुस्तान युद्ध चल रहा है, कश्मीर का 370 मुद्दा आया, यही सब मुद्दे लेकर भाजपा सरकार अभी तक आगे बढ़ी है।
जी।
लेकिन अगर बात करी जाए झारखंड में, सरकार गिर जाती है अगर इस तरीके के मुद्दे लेकर चलती है, क्योंकि जिस तरीके से अब तक सिर्फ एक ही बार ऐसा मुमकिन हुआ है कि पाँच साल की सरकार चली।
जी। जी। जी बिल्कुल, और देखिए रघुबर दास सीएम है वहाँ के, और देखिए पाँच साल उन्होंने राज किया है वहाँ पर और पूरी तरह से थामे रखा है राज्य को। लेकिन हाँ, कुल मिलाकर उसमें बहुत सारे ऐसे पेच, ऐसे दाव हैं कि जिनके ऊपर अब बात होगी, विपक्ष लगातार टांग खिंचाई करेगा, चाहे मॉब लिंचिंग का मामला हो, चाहे वहाँ पर अब जो है और भी जो आदिवासी लोग हैं उनकी समस्याएं लगातार देखने को मिलती रही हैं। तो क्या रघुबर दास इसके ऊपर जवाब देंगे सीएम है वहाँ के? और उससे भी ज़्यादा जो देखने वाली बात यह है कि जिस तरह से जेवीएम और, और जेएमएम लगातार जो झारखंड मुक्ति मोर्चा है और झारखंड विकास मोर्चा है, वो लगातार अपनी जो गठबंधन को मजबूती देने की कोशिश कर रहे हैं, हेमंत सोरेन लगातार लोग संपर्क करते हुए नजर आ रहे हैं, तो ये बीजेपी के लिए मुश्किल हो सकती है, क्योंकि लगातार जो विपक्षी दल हैं वो एक होने की कोशिश में जुटे हुए हैं। अगर ऐसा होता है तो ये एक झटका भी बीजेपी के लिए हो जाएगा, क्योंकि, क्योंकि पूर्ण बहुमत आपका नहीं था वहाँ पर, आपने गठबंधन की सरकार वहाँ, वहाँ पर बनाई थी। अगर वो चीज़ें इस बार फुलफिल नहीं हो पाती, यानी कि आप उतनी सीटें नहीं जीत पाते, तो एक बार फिर सत्ता जो है वो विपक्ष के हाथ में चली जाएगी। तो ये बीजेपी के लिए एक संकट की बात भी हो सकती है कि आखिर वो किन मुद्दों के तहत इस चुनाव में जाए, किन मुद्दों के तहत इस चुनाव को लेकर जाए, क्या वो मोदी फेस के साथ में जाए या वो रघुवर दास के फे, फेस के रूप में झारखंड में जाए। तो ये इस तरह के जरूर मामले पर फंसेगी बीजेपी।
बिल्कुल सही कहा आपने, लेकिन एक बात जो जहन में उठती है कि जिस तरीके से मोदी का चेहरा सामने आया है अब की बार, चाहे वो हरियाणा का हो चुनाव या फिर महाराष्ट्र का, क्योंकि जिस तरीके से नरेंद्र के बाद देव, देवेंद्र सामने आए थे महाराष्ट्र में, अब की बार खट्टर सरकार की बात आई थी, तो कहीं ना कहीं दोनों जगह अपने आप में हार गई है।
जी। जी बिल्कुल, देखिए जीत के भी हार गई मैं तो कहूँगा, सही बात ये है। और महाराष्ट्र में तो आप देख ही रहे हैं कि अभी भी खींचतान जा, जारी है, अभी भी खींचतान चल रही है। और जब गठबंधन में आप होते हैं तो यही मजबूरी होती है कि जो सहयोगी दल होता है उसकी तमाम बातों को आपको मानना पड़ता है। और देखिए शिवसेना लगातार जो नाच नचा रही है, जो लगातार उनको अपने धुन पे जो है डांस करने को मजबूर कर रही है, तो वो यही साबित कर रहा है कि कहीं ना कहीं बीजेपी बैकफुट पे है। और जब आप ऐसी स्थिति में होते हैं तो सत्ता में बने रहने के लिए तमाम तरह के समझौते करते हैं। वहीं अगर बात करें हम झारखंड की, तो झारखंड में भी कमोबेश वैसी स्थिति है, क्योंकि पांच आपने जो है ब, ब, जो ब, ब, विधायक है वो कहीं ना कहीं आपके साथ में सहयोग कर रहे हैं, सैंतीस पे आप हैं, तो क्या ये रेशियो अब बढ़ेगा? अगर बढ़ेगा तो बेहतर है, अगर घटेगा तो फिर आपके साथ में कौन आएगा और साथ में जो आएगा तो वो किन शर्तों के साथ में आएगा। तो ये इस तरह के तमाम मुद्दे सामने अब आ जाते हैं उसके बाद। तो ये बीजेपी के लिए बड़ी मुश्किलात की बात होगी, क्योंकि पाँच साल तक आपने रूल किया, पाँच साल तक आपने राज्य को चलाया है, तो आपने क्या विकास किया है, किन किन मुद्दों क्षेत्रों में विकास किया है, इसको आपको बताना पड़ेगा। वहीं जिन मुद्दों पर कांग्रेस पार्टी आपको घेरेगी या विपक्षी दल और, और आपको घेरेंगे, उनकी जवाबदेही भी आपको देनी पड़ेगी। तो यानी कि कुल मिलाकर झारखंड का इलेक्शन बीजेपी के लिए एक अग्नि परीक्षा से कम नहीं होने वाला है।
धन्यवाद अमन जी, बिल्कुल सही कहा आपने कि जिस तरीके से लगातार मुद्दे उठे हैं, हरियाणा हो महाराष्ट्र हो, क्योंकि 122।
से 105 में महाराष्ट्र पे गई तो भाजपा, वहीं हरियाणा में सैंतालीस से 40 पे आ गई। तो इसी तरीके से देखा गया कि जीत कर भी हार गई है भाजपा सरकार। और अब की बार झारखंड में भी यही है कि सैंतीस से अगर नीचे गई और सरकार बनाती है भाजपा की, तो ये देखने वाली बात है कि अगर भाजपा सरकार जीत कर भी हार ना जाए, ये सबसे बड़ा सवाल है। क्या करते हैं इसको लेकर भाजपा के अध्यक्ष अमित शाह, ये भी बड़ा सवाल है, क्योंकि वहाँ पर रैली ना करना, वहाँ पर जो कम रैलियां करना एक तरीके से प्रश्न बन चुका है। जो अमित शाह ने कम करा है वहाँ का दौरा, तो ये सवाल उठता है कि अब झारखंड के लिए क्या प्लानिंग सामने आती है। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त, ऐसी ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें SPN9news पर। धन्यवाद।